बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर थ्री का टॉपिक है हमारा law of conservation of momentum, momentum के कंजर्वेशन का कानून। मोमेंटम आपने पढ़ा था कि क्या होता है, product of mass and velocity. Conservation से क्या मुराद है? कंजर्वेशन कहते हैं नो चेंज, या फिर दूसरा इसका नाम क्या हो जाएगा, रिमेन्स कांस्टेंट, यानी ऐसी चीज़ जिसमें कोई चेंज ना आए वो चीज़ क्या होगी, कंजर्व, कंजर्वेशन। और रिमेन्स कांस्टेंट इसका मतलब भी यही चीज़ होता है कि उसमें कोई चेंज, कोई तब्दीली नहीं आ रही। अब किसकी बात हो रही है, मोमेंटम की। तो इसका मतलब है कि इस सूरत में मोमेंटम जो होगा वो चेंज नहीं होगा। अब ये जो लॉ है सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल होता है आइसोलेटेड सिस्टम पे। आइसोलेटेड सिस्टम, सबसे पहले तो हम सिस्टम की बात कर लेते हैं। सिस्टम होता क्या है? सिस्टम हम कहते हैं बहुत सी चीज़ों का सम, यानी बहुत सी चीज़ों का मजमुआ, लेकिन अंडर आ सर्टेन बाउंड्री। एक बाउंड्री के अंदर बहुत सी चीज़ों का जो मजमुआ होगा वो क्या होगा, सिस्टम। अब बाउंड्री क्या होती है? जिस तरह आप क्रिकेट मैच देखते हैं तो उसमें एक बाउंड्री फिक्स कर दी जाती है कि अगर इसके बाहर या इस बाउंड्री को जो बॉल है टच करेगा तो या चौका होगा या फिर क्या होगा, छक्का होगा। इसी तरह आपका एक स्कूल बैग जो है ये भी एक बाउंड्री को शो कर रहा है। उस स्कूल बैग में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मसलन आपकी बुक्स, आपकी notebooks, pencil, ball point, geometry. तो ये सारी चीज़ें एक सर्टेन बाउंड्री के अंदर हैं। तो आपका जो बैग है ये भी एक सिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा है। आइसोलेटेड, आइसोलेटेड का मतलब है कि जिस पर एक्सटर्नल फोर्स ना एक्ट करे, नो एक्सटर्नल फोर्स एक्ट, यानी बाहर से कोई भी फोर्स एक्ट नहीं कर रही। वो ग्रेविटेशनल फोर्स हो सकती है, वो फ्रिक्शनल फोर्स हो सकती है। मसलन अगर हम मिसाल ले लें कि हमारे पास एक बैग की मिसाल ले लें, तो बैग में जितनी भी चीज़ें मौजूद हैं उन पर क्या होगी, ज़मीन भी अट्रैक्ट करेगी, और अगर उनमें आपस में जब वो इस तरह इंटरएक्शन होगी, यानी चीज़ें दो जिस तरह आपस में दो सतह मिलेंगी तो उनके अंदर फ्रिक्शनल फोर्स भी मौजूद होगी। तो ऐसी चीज़ें जिस पर एक्सटर्नल फोर्स एक्ट ना करे उसको हम कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम, या जिसमें अनबैलेंस फोर्स ना हो। अनबैलेंस फोर्स से क्या मुराद है कि अगर हम हमारे पास फॉर एग्जांपल कोई एक गाड़ी है तो चार न्यूटन की फोर्स इस साइड से लग रही है, चार न्यूटन की फोर्स इस साइड से लग रही है, तो इन दोनों का रिजल्टेंट क्या हो जाएगा? ज़ीरो, क्योंकि ये दोनों क्या है? बैलेंस फोर्स है। और अनबैलेंस से मुराद ये है कि अगर दस न्यूटन फोर्स आगे से लगे और पाँच न्यूटन फोर्स पीछे से लगे तो ये फोर्सेस जो हैं वो बैलेंस नहीं है। तो जिस पर अनबैलेंस फोर्स ना लगे उसे हम क्या बोलेंगे? आइसोलेटेड सिस्टम। अब इसकी उसने एग्जांपल्स दी हुई हैं यहाँ पर। सबसे पहले ये आपको समझ लग गई कि लॉ ऑफ Conservation of Momentum से क्या मुराद है। एक ऐसा सिस्टम जिस पर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स ने एक्ट नहीं करना और इसने क्या रहना है, रिमेन्स कांस्टेंट, यानी जितना मोमेंटम किसी बॉडी का फोर्स लगने से पहले था या टकराव से पहले था उतना ही मोमेंटम उसका टकराव के बाद होगा। तो हम सबसे पहले फर्स्ट एग्जाम्पल जो है, एग्जाम्पल वन, उसने यहाँ पे दी हुई है एक बैलून की। फ़र्ज़ कर लिया ये हमारे पास जिस तरह का भी एक बैलून बना हुआ है, इसके अंदर एयर फील्ड है। ये यहाँ पर क्या है जी, हमने हवा को भरा हुआ है। अभी हमने इस बॉल को इसके मुंह से पकड़ा हुआ है, तो ये भी क्या है, रेस्ट की हालत में। अगर रेस्ट की हालत में है तो उसका मतलब है इसकी स्पीड क्या है, ज़ीरो। और अगर स्पीड ज़ीरो है तो मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, एम वी, और एम, एम से मुराद मैस, मैस कभी भी मैटर का ज़ीरो नहीं होता। तो यहाँ पे वी ज़ीरो है, वी को ज़ीरो पुट कर दें, मल्टीप्लाई कर दें, जवाब क्या आ जाएगा, ज़ीरो। इसका मतलब है इस सूरत में इसका मोमेंटम क्या है, ज़ीरो है। जैसे ही हम यहाँ से बैलून को छोड़ते हैं तो हम क्या देखते हैं, Newton third law of motion के मुताबिक जो गैसेस हैं वो इस साइड पर मूव करती हैं और बैलून उसके अपोजिट साइड पर मूव करता है। तो जैसे ही वो मूव करेगा तो वो इस तरीके से मूव करेगा कि उसका जो मोमेंटम है वो क्या रहे, कंजर्व रहे, यानी जितना मोमेंटम पहले था उतना ही मोमेंटम बाद में हो। तो वो हमें वैसे भी पता है कि जैसे ही बैलून ऐसे जो वो होंगी गैस होंगी ऐसे इस साइड पर मूव करेंगी, बैलून उस साइड पर मूव करेगा, उन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो क्या बन जाएगा, ज़ीरो। तो इसका मतलब है कि मोमेंटम उस सूरत में क्या हो गया है, कंजर्व हो गया है। जितना मोमेंटम पहले था उतना ही मोमेंटम बाद में हो जाएगा। उसके बाद आगे जी, यहाँ इसकी कोई मैथमेटिकली फॉर्म नहीं है, मैथमेटिकली फॉर्म उसने दी हुई है एग्जाम्पल टू की, जो पेपर में भी आती है और आपने इसको याद भी करना है। एग्जाम्पल वन को सिर्फ और सिर्फ समझ ले, एग्जाम्पल टू को आपने याद करना है। फ़र्ज़ कर लिया हमारे पास यहाँ पर क्या है जी, दो बॉल्स हैं, दो बॉल हैं हमारे पास यहाँ पे, एक स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं। इसका नाम दे दो बॉल ए का, इसको नाम दे दो बॉल बी का। इसका जो मैस होगा उसको हम कह देते हैं एम वन, इसका जो भी मैस होगा उसको हम कह देते हैं एम टू, क्योंकि मैसेस तो इनके होंगे, ये तो हो नहीं सकता कि इसका मैस ना हो। ये अभी you one और you to की स्पीड से हरकत कर रहे हैं, यानी इसकी हमारे पास स्पीड क्या है you one, इसकी स्पीड हमारे पास क्या है you to. अब जी जब इस बॉल का मोमेंटम देखें तो हमारे पास जो बॉल ए है वो उसका क्या आ जाएगा मोमेंटम, मोमेंटम ऑफ, या सीधा यहाँ पे लिख दो, इस बॉल का जो मोमेंटम है वो हो जाएगा एम वन you one, क्योंकि मोमेंटम का फॉर्मूला होता है एम वी, लेकिन यहाँ पे हमने जो वी है उसको हमने क्या नाम दे दिया है you one, यानी यहाँ पे हमने स्पीड को you one का नाम दे दिया है। उसके बाद इसका मोमेंटम देखें तो हमारे पास आ जाएगा एम टू you to. तो टोटल मोमेंटम क्या बन गया, इन दोनों को ऐड कर दो तो वो आ जाएगा M one U one plus M two U two. तो टोटल मोमेंटम हमारे पास आ गया M one U one plus M two U two. फ़र्ज़ कर लिया कुछ देर के बाद ये दोनों बाल आपस में टकरा गए। जब टकराएंगे तो टकरा के बाद इनकी जो वेलोसिटीज़ है वो क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो हम फ़र्ज़ कर लेते हैं जो हमने पहला बॉल था उसकी वेलोसिटी जो पहले you one थी अब चेंज होकर क्या हो गई we one, और इसकी वेलोसिटी चेंज होकर क्या हो गई we to. इसके अलावा जब टकराएंगे तो फर्स्ट बॉल जो है वो एक न्यूटन थर्ड लॉ के मुताबिक सेकंड बॉल पर फोर्स एग्जर्ट करेगा, that is F A.
और सेकंड जो बॉल है वो भी फोर्स एग्जर्ट करेगा on first ball that is F B, और ये हमेशा क्या होंगे, इक्वल लेकिन ऑपोजिट। तो टकराने के बाद इस बॉल का जो मोमेंटम है वो बन गया एम वन और we one, और सेकंड बॉल का जो मोमेंटम है ये बन गया एम टू we to. तो टोटल मोमेंटम हमारे पास यहाँ पर अब क्या आ गया जी, टोटल मोमेंटम। अब यहाँ पर लिखेंगे आफ्टर कोलिजन, यानी टकराने के बाद ये इन दोनों को ऐड कर दो, तो ये आ जाएगा M one V one plus M two V two. अब लॉ ऑफ कंजर्वेशन के मुताबिक मोमेंटम ने हमेशा क्या रहना है, कंजर्व। जितना मोमेंटम टकराने से पहले था उतना ही मोमेंटम टकराने के बाद होगा। तो हमारे पास आ जाएगा according to law of conservation of momentum, momentum के कंजर्वेशन के कानून के मुताबिक, मोमेंटम के कंजर्वेशन के कानून के मुताबिक जो बिफोर कोलिजन मोमेंटम है वो क्या है, M one U one M two U two, और ये हमेशा किसके इक्वल आएगा, after collision M one V one plus M two V two. तो इस स्टेटमेंट के मुताबिक हमारे पास जो मोमेंटम था वो क्या हो जाएगा, कंजर्व हो जाएगा। उसके बाद आगे तीसरी एग्जांपल है वो हम।